Hello guys, welcome to my YouTube channel Ritik technical support. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे लैपटॉप एंड कंप्यूटर में फंक्शंस की के बारे में कि फंक्शंस की में आपको क्या क्या फीचर्स देखने को मिलते हैं। ओके, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। ओके, सो देखिए फंक्शंस की की बात करें हम लोग यहाँ पे तो F1 से लेके F12 तक आपको क्या क्या फीचर्स मिलते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। लाइक आप F1 का यूज़ करेंगे तो ओपन हेल्प का आपको फीचर मिलेगा, ओपन एक्शन एंड हेडिंग्स आपको F2 में मिलेगा, open help and information F3, F4 में आपको रिपीट्स करंट आइटम्स देखने को मिलेंगे, F5 में आपको कंटिन्यूस रीड मिलेगा, F6 में आपको F वॉइस डिटेक्शन मिलेगा। देन आपका आता है F7, F8 जिसमें आप लोग डिक्रीज और इंक्रीज कर सकते हैं वॉइस का वॉल्यूम। F9, F10 में आप लोग कम ज़्यादा कर सकते हैं वॉइस का स्पीड, और F11 और F12 में आप लोग कम ज़्यादा कर सकते हैं मैग्निफिकेशंस। ओके, ये तो हो गए शॉर्टकट की। अगर आप इनको यूज़ करेंगे लाइक विंडोज़ की बटन से या फिर कंट्रोल की बटन से तो आपको काफ़ी कुछ अलग भी फीचर्स देखने को मिलेंगे। ओके, जैसे कि अगर आप कंट्रोल दबाएंगे और F7 का यूज़ करेंगे तो आपको कीबोर्ड कैलकुलेटर देखने को मिलेगा। मैं आपको बता दूं यहाँ से क्या कीबोर्ड में दिख रहा है। ओके सॉरी नहीं दिख रहा। अगर आप शिफ्ट का यूज़ करेंगे और F7 का यूज़ करेंगे तो आपको कैलकुलेटर देखने को मिलेगा। F1, F2 से आप लोग एंड F3 से आप लोग म्यूट कर सकते हैं, वॉल्यूम को कम ज़्यादा कर सकते हैं। F4 से आप लोग माइक को म्यूट कर सकते हैं। F5 से आप लोग रिफ्रेश कर सकते हैं। देन F6 से डायरेक्ट आप लोग ब्राउज़र ओपन करेंगे। F7 से आप कैलकुलेटर ओपन करेंगे। F8 से आप लोग सर्च करेंगे। F9 से आप लोग ब्राइटनेस कम ज़्यादा कर सकते हैं। F10 से आप लोग कट वगैरह कर सकते हैं। F11 से आप लोग लॉक कर सकते हैं। ठीक है, तो ये कुछ फीचर्स है जो कि आपको फंक्शंस की में देखने को मिलते हैं F1 से लेके F12 तक। Okay, so topic is cover. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.